बहराईक से इस वक्त की बड़ी ख़बर सामने आ रही है फिर हुआ एक युवक ठगी का शिकार लगतार दूसरे दिन भी ठगी हुई पुलिस चकिन के नाम पर डेड़ लाख रुपे की ठगी हुई है नगर कोतवाली के अंतरगत रोडवे से पीपल चौराहे के बीच में पढ़ने वाले सुमया मौल नाजिरपुरा के सामने का ये मामला है युवक हस्मत अली पुत्र रह्मत अली जो की मौला हमजापुरा का निवासी है आज सुबा अपने व्यापार के सिलसिले में रुपे लेकर कही जा राता उसको कुछ ठगों ने जो की सिविल डेस में ते अपने आपको पुलिस बताया और चेकिंग के नाम पर डेड़ लाग रुपे ठग लिए युवक ने अपने नजदी की पुलिस साने जाकर शिकायत किये अब देखना यह हुगा कि अखरकार दो दिन में खुवी दो वारदातों से पुलिस क्या कुछ करवाई करती है क्या नाम है आपका और कहा के रहने वाले है असमत अली मंसुद है क्या मामला है मामला ही है कि हम घर से सुगा डेलाग रुप्या लेके चले बैग के अंगर और हम वेक्षा पड़के यहां बेशमया माल के बास हमको हमारा रख्षा रोका गया उन्होंने कहा कि नसाफवदात का समान की तर आज यह बैग चेक हो रहा है हमको हमसे बैग लिए बैग चेक थिया हम को कुछ साउ कर वांपी रहें टों को लगा कि हमारा वेक है हम लगा हमको हुट है हमने बैग चेक लिया उसमें रुपिय ही नहीं थे वह नोग फंसाघ्ञाली से तेह मुझे उयाद यू रगहिट तह में, अजी लंबा से था हई ह आपने उन लोग कुछ पहचाना है कि यह वो तगले से था यह कुछ लंबा से था गाड़ी जो लिए हुए तो साथ किस कलर की थी ताली ब्लैक कलर की प्रशाली नंबर आपको याद है नंबर नहीं याद है कि उसके बाद आपने पुलिस को सुचना दिये पुलिस उसंदा चौकी पे गें गंतागर चौकी को पर वहां कोई नहीं मिला उन्होंने कहा जाई याद गोर्वेश चौकी पर वहां गये तो वहां कोई ठाएन है जी 112 नंबर पर डाल किया तो भूम नहीं उठ रहा था फिर हमको सुचना वाली बेजा जा रहा है इसके बाद में यहां सावाय सब्सक्राइब